आज हम स्टाट करेंगे चेप्टर नमबर वान एड़ क्लास का साइंस का चेप्टर नमबर वान है मारे चेप्टर का नेड़ है नमबर वान सबसे पहले चेप्टर का एड़ क्लास की साइंस का इसमें जाज हमारा टॉपिक है नर्वस सिस्टम चेप्टर वान है चेप्टर का हमारा पहला टॉपिक है नर्वस सिस्टम नर्वस सिस्टम के बारे में हम पढ़ेंगे कि नर्वस सिस्टम क्या है उससे पहले थोड़ाल सा अगर हम देख लें इसके बारे में नर्वस सिस्टम के लिए हम बात करते हैं कि हमारी बाड़ी में मुझूद है, इसका काम क्या है कहीं भी हम यह कहते हैं कोई भी इनसान अगर जा रहा है उसे कहीं पे चोड लाग गयी है कहीं पर भी हमें कोई चोड लगे गी, कहीं पर जाएगा, कहीं पर जलन का खापार हो रहा है, कहीं पर बहुंचा प्रेशा क्योंश हो रहा है, या धंड़क का हसा सो रहा है, तो वह कैसे होता है, क्योंकि हमारी बॉड़ी के सारे पार्स अपस में कॉर्डिनेटिड है उस तरह से में वो फील होता है अब कॉर्डिनेशन कैसे होती है बॉड़ी के सारे पार्स के अंदर इसी नर्वस सिस्टम के जरी है नर्वस सिस्टम क्या है नर्वस सिस्टम हमारी बॉड़ी के अंदर मुझूद वो सिस्टम है जो के मैसिज कंड़क्ट करता है जिसम के एक हिसे से मैसिज लेके दूसरे इसे तक लेके जाता है ठीक है तो इस तरह से बॉड़ी के अदर कोडिनेशन होती है यानि बॉड़ी के एक पार्ट से मैसिज लेके जाएगा ब्रेन की तरफ, ब्रेन फिर उस मैसिज को पड़ेगा, फिर उसका रियक्शन देगा, उसका रद्यमल देता है, और फिर उस, वो हमें अगर कोई भी चोट लगेगी, तो हमें फिर उसके नतीजे में दर्ग का हसास होगा, ठीक है, तो इ इस तरह से इस सिस्टम के जरिये से हमारी बॉड़ी जो है, इसके सारे के सारे पार्स आपस में कॉड़िनेटील होते हैं, आपस में मिलेवे होते हैं, जिसकी वज़ा से फिर हमें सारे के सारे यह हमें फिलिंग्स होते हैं, अब नर्वस सिस्टम जो है, अब नर्वस जो दूसरी हमारे पास इसकी division है वो है peripheral nervous system इसको pronounce करेंगे हम peripheral, peripheral nervous system और अगर आप इसको abbreviate करते हम इसको short form में लिखना थाए तो हम इसको abbreviate करेंगे PNS, PNS stand for peripheral nervous system ठीक है तो ये दो हमारे पास divisions आगे कि इसकी nervous system की जिसके जरिये से मारे body के सारे parts अपस में coordinate लिए है आगे इसकी आगे मज़ीद divisions हैं जो center nervous system या जिसको हम CNS कह रहे हैं इसके आगे मज़ीद दो हिस्ते आज़े हैं दो पार्सने जिनके first वाला nervous brain और तुसरा है spinal cord ब्रेंग को पता है brain क्या है brain उर्दुने इसको कहते हैं दिमाग को कहते हैं हमारी खोपडी के अंदर, हमारी skull के मज़ीद इसकी divisions हैं यह है central nervous system या CNS की division दूसरी हमने कोंसे हैं कि हमने का peripheral nervous system या PNS अब इसका function क्या पैरिफल nervous system क्या है peripheral nervous system यह network है किसकी इसका network है? nerves का network हमारी सारी body के तर एक जाल की शकल में nerves फैली हुई है यही वो नार्ज हैं जो के सारे body parts को अपस में coordinate करने में help करती है message एक जगा से दुसरी जगा इनके जरीए से पहुंचाया जाता है ठीक है? अब अगर इसकी बात करते है central nervous system की तो यह हमारे body का यह central part है और इसके जरीए से message यहां पर brain के पास आएगा फिर उस message को पड़ा जाता है और फिर उसके मताबिक reaction दिया जाता है या रदेवर दिया जाता है ठीक हो गया अब यह दो हमारे पास दिविएंस की? nervous system की next हमारे पास आ जाता है neuron या nerve cell neuron या nerve cell की तरह कहते हैं जिस तरह से हर एक चीज की कोई बुनियाद होती है कोई अकाई होती है इसी तरह से neuron या nerve cell की बुनियाद या काई है nervous system की यह structural or functional unit है उसका उसकी बुनियाद है या उसकी अकाई है ज्यादा सारे millions and billions neurons या nerve cell की मिलते हैं और वो पूरे का पुरा nervous system बना देते हैं ठीक है अब इसी definition देखते हैं neuron या nerve cell क्या है तो it is the structure and functional unit of nervous system उसकी बुनियाद है उसकी अकाई है इसकी nervous system की ठीक है अब neuron या nerve cell करते क्या है इंका function क्या है ये nerve impulse को लेके लाए नर्व इंपल्स क्या है nerve impulse एक तरह का message है किस वाम में इस मैसेज को लेके जाएंगी जाएंगी अप्रॉप्रो केमिकल वे एक लहर की शकर में कुंसी लहर है वो कीमियाई और बर्की लहर इलेक्रो केमिकल वे इस form में message को लेके जाएंगी एक nerve impulse को की कुम किसका है निरॉन का या nerve cells क क्या करते हैं यह message को लेके जाते हैं उसको क्या पहिंग है? message को उसके नब impulse का नाम देते है नब impulse क्या है? यह यह message है? किस चकल में जाता है? message सारे body parts है electrochemical wave की form में एक किमियाई बर्की लहर जाती है हमारी body के अंदर उसके जरिये से फिर message body के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुंचा गी है ठीक है? next आजाते हैं हम इसके parts की या structure की अगर बात करने है इसका structure क्यासा है? यह इसके अंदर parts कों से मुझूद है हम वो देख लेते है basic हम यह कहते हैं इसके three parts है आजाते हैं हम इसके डाग्राम भी इसके डाग्राम है इसके डाग्राम है neuron ये nerve cell की डाग्राम सबसे पहला है cell body जोसका सबसे पहला ही साब कों सा है? cell body अब यह जो उपर आपा structure नजर आ रहा है यह cell body के लाग्राम cell body के अंदर मज़ीद आभी अमरे पर दो चीज़े आ रहा है कुंपुंसी हैं कोने का Cytoplasm इसको क्या परनौस करेंगे? Cytoplasm और दूसरा यह कहता है Nucleus अब यहां पर डाग्राम के अंदर देखें तो यह center में जो आपको चीज नजर आ रही है इसको हम निकलस बोलेंगे निकलस के बाढ़ें यहां पर जो सारा generally like material है निकलस के बाढ़ें जितना भी यहां पर जो material है वो सारे पर सारा क्या कहलाएगा वो कहलाएगा Cytoplasm बात कर रहे हैं हम किसकी love cells की या neuron के parts की सबसे पहला बाढ़ हमें निकलस है cell body उसके बाढ़ें का मजीब दो चीज़ के बाढ़ें पर cell body के आई जो को structure नजर आ रहा सारा यह cell body है इसके बाढ़ें मजीब दो आपको structure नजर आएंगे एक हमें निकलस और दूसरा है Cytoplasm अगर दूसरे हम इसकी पार की बाढ़ की बाढ़ें निकले वे हिस्से हैं यहां पर आपको नजर आ यह जो उपर की तरफ बढ़े वे हिस्से हैं यह सारे के सारे का कहलाते है इन डेंडराइस का function क्या है यह message को ले आते हैं किसकी तरफ cell body की तरफ यानि इन डेंडराइस क्या करेंगे जो भी message आते हैं इसकी तरह सेल बाढ़ी की तरफ ले के आते हैं जो दूसरा बाढ़ हमारे पास हमने गड़ा एक्जोन है अब एक्जोन क्या है यह लंबा सा बड़ा बाइससा जो आपको नजर आ रहा है एक्जोन इस एक्जोन का फंक्शन क्या है यह message को cell body से दूर लेके जाए away from cell body दोदरा के missing बात की है हमेखा पहला डेंडराइस है जो cell body की तरफ लेके आ रहे है message को ठीक है दूसरा हमेखा जोन है जो एक बड़ा हुआ हिस्सा है यह करता है cell body से message को दूर लेके जलगा और उसके बाद last time है हमारे पास terminal end इसका आफरी जो हिस्सा है इसके आफरी हिस्सा है यह neuron का या नजर का जो आफरी हिस्सा है terminal end terminal end फिर इसी तरह के एक और structure होगा उसके बाद next फिर होगा तो इस तरह से सारे के सारे जो nerve cells and neurons होते हैं वापस में interconnected होते हैं सारी body के अंदर यह एक जाल की शकर में पहले वे हैं जिसके जरीए से message हमारी body के different parts को पहुँचाया जाता है जो के functional और structure of functional unit है बुनियाद है भाई है उसकी nervous system ठीक है उसके बाद next हमारे बास आ जाती है इसकी types types है जिसकी है neurons की या nerve cells की बैसे three types हैं जो की book के अंदर mention है सबसे पहली हमारे बास इसकी राइट है होगा है sensory neuron दुसरी जो type है उसकों बोलेंगे motor neurons और the third one है वो है hinder neurons जो सबसे कहले वाली है जिसका मेंगा sensory neurons उसके name से बदा चाल रहा है sensory है यानि sense organs से related है sensory neurons है अब इसका क्या काम है इसमें message लेके जाना है कोहां से message लेके जाना है sense organs कोई भी हो सक्किया eyes है, hairs है, nose है, skin है ठीक है कहीं से भी जो भी मारी काड़ेंगे sense organs मुझूद है वहां से message लेके जाएंगे कौन message लेके जाना है sensory neurons sense organs से message लेंगे उसको कहां तक पहुंचा देंगे central nervous system central nervous system के आगे पिछे पाड़ के आगे मजीद brain और spinal cord बर मुश्मिल है ठीक है यह message लेते हैं हमारे different sense organs से और उसको central nervous system तक पहुंचा देते हैं यह तर function किसका sensory neurons का जो दूसरी डाइट हमारे पास रो है motor neurons मैसीज पहुँच किया central nervous system तक अब brain ने उसको पढ़ा अब उसके मुताबिक हमने रद्यमल दे रहा है क्या जवाब होना चाहिए ठीक है अब central nervous system से motor neurons मैसीज को लेते हैं जो कि रद्यमल की reaction की form में होगा उसको effector तक ले लिए effector क्या है हमारी body का वो हिस्सा है जो effect हुआ है ठीक है जिसके उपर यानि body का वो हिस्सा effector यहाँ उसमें जिसके उपर असर हुआ है जो effect हुआ है जिसके उपर असर हुआ है ठीक है तो वह effector कहला जिए तो motor neurons क्या किया जो भी brain इसको message दिया है central nervous system से जो भी इसको message दिया है उसको उसने लिया है और वह effector तक उसको पहुँचा दिए तो यह रहा motor neurons का function तीसरे मारे पास आजिते हैं inter neurons inter neurons brain और spinal cord के अंदर मुझूद होते हैं यह basically बहीं पे located होते हैं इनका function क्या है इनका function यह है इन दोनों के उदर यह पहली दोनों टाइपस होने पड़ी है यानि sensory neuron है जो motor neuron है इन दोनों के दरमियान यह एक link क्रियेट करता है इन दोनों के दरमियान तालूग बनाता है ठीक है यानि जो भी message sensory neurons or central nervous system तक आया है फिर वहां पे वहां सी चीज मुझूद है वहां पे inter neurons मुझूद है उनके जरिये से वह सारा प्रोसीड हुआ message और फिर वहां से inter neurons से किसके पास अला गया motor neuron के पास motor neuron में इसको effector ताक ब्रे दिया तो इस तरह से इनके दिरमियान होती है coordination ठीक है तो यह तीन हमारे पास size है किसकी neurons की या nerve size है उसके बाले करें speed की बात करें nerve in pass क्या है आगे पीछे पाड़ के आए है हमने का है nerve in pass का message है जो कि electro chemical way की form में आपकी बाड़ी के अंदर conductor किया जाए अब इस इसकी speed कितनी होती है तो हमें यहां पे दो आप screen लिख लिए maximum जादा से जादा कितनी होगी minimum कम से कम कितनी होनी चाहिए maximum जादा से जादा यह है 150 meter पर second एक second के अंदर यह 140 meter का फासला दाय करती है maximum जादा से जादा जो होगी अगर minimum की बात करें कम से कम इसकी speed कितनी होती है तो यह एक second के अंदर 0.2 meter का यह फासला दाय करती है यह होगई इसकी speed जानी maximum इसकी speed है नर्वस सिस्टम के बारे में जिसके बारे में आपने पारलिस की डादिमेशन पार ली हम उसकी मजीड दिवियल्स रेखिए हैं यहां। तो यहां तर हमारा यह lecture 1 complete हुआ, next हम lecture 2 start करेंगे आगे